Hello to everyone. I hope you all are doing well and preparing hard for your exam of CAPF AC 2022. My name is Atul Dhiman and आज के ये जो वीडियो है ये उन स्टूडेंट्स के लिए है जो हमारे ट्रायल वाले स्टूडेंट्स हैं। तो ट्रायल वाले स्टूडेंट्स के लिए कैसे हमारा ये पोर्टल का ये जो इंटरफेस है आप यूज़ कर सकते हैं या एप्लीकेशन में कैसे आप इंटरफेस को यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल स्टेप्स में मैं आज आपको एक्सप्लेन करूँगा। बहुत सिंपल तरीके से हम लोग इसको समझेंगे, राइट, कि कैसे आप इसको उसको एक्सेस कर सकते हो। See very simple thing is कि आपको इस कोर्स के ऊपर आना है। जैसे फॉर एग्जांपल आप जो है पेपर टू का कोर्स लेना चाहते हैं अभिपीडिया का, CAPF का, तो कैसे आप इस कोर्स के ऊपर आएँगे, पेपर टू के कोर्स के ऊपर आएँगे। तो पहला स्टेप बहुत सिंपल है जो आप सब फॉलो कर सकते हैं, that is कोई भी वीडियोस हमारी यूट्यूब पे आती हैं, कोई भी CAPF से रिलेटेड वीडियोस आती हैं, आ, उन वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में जाके वहाँ पे आपको GET YOUR 7 DAYS FREE TRIAL, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वो उसको क्लिक करके आप सीधा हमारे पोर्टल के पेज पे आ जाते हो और वहाँ पे आप ये सारा इंटरफेस देख सकते हो, राइट। तो पहला स्टेप ये है। दूसरा स्टेप ये भी है कि आप क्या कर सकते हो कि गूगल पे जाके अभिपीडिया लिख के वहाँ पे जैसे आपने अभिपीडिया लिखा वहाँ पे आपको हमारा पोर्टल का एड्रेस आ जाएगा और क्लिक करके आपको इस तरीके से इंटरफेस आएगा। सो, इस पे क्या करेंगे आप, जब चूज एग्जाम करेंगे, जैसे फॉर एग्जांपल आपने चूज एग्जाम करके आपका लक्ष्य जो है CAPF है, तो CAPF की तरफ आप जाएँगे तो CAPF का इस तरीके से आपका इंटरफेस खुल जाएगा, राइट। तो ये दो तरीके हैं जैसे आप हमारा इस प्लेटफॉर्म पे आ सकते हो। दो तरीकों से आप इस प्लेटफॉर्म पे एक्सेस कर सकते हो। सिंपल हो गया, क्लियर। अब मान लीजिए आप हमारे पेज के अंदर लैंड कर गए, राइट, और अब आप चाहते हो कि मैं जो हूँ CAPF paper two का ट्रायल लेना चाहता हूँ, ठीक है, तो इसको कैसे आप एक्सेस करोगे, लेट्स टॉक अबाउट that. ये इस तरीके का इंटरफेस आपका खुल जाएगा एंड जब ये इस तरीके का इंटरफेस खुला तो उसके बाद आप क्या करेंगे, जैसे हमारा ये पेपर टू का कोर्स चल रहा है, इसको आपने क्लिक कर दिया। जैसे आपने क्लिक किया और आ, मैंने जो है ऑलरेडी सात दिन का ट्रायल ले रखा है अपनी आईडी से। वैसे जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपको इस तरीके से पॉप आउट होके दिखेगा। तो यहाँ पे दिखेगा सेवन डेज फ्री ट्रायल और ये पॉप आउट होके जैसे आपको दिखेगा आप वहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, राइट। और जैसे आपने क्लिक कर दिया तो आपको करना क्या है, आपने बड़ी सिंपल तरीके से स्टेप्स फॉलो करने हैं। जैसे for example, just a second, हाँ मैंने तो सात दिन का ट्रायल ऑलरेडी ले रखा है, ठीक है, बट जब मैं सात दिन का ट्रायल ले रहा था तो वहाँ पे मुझे दो चीज़ें लॉग इन करनी पड़ रही थी। या मुझे देखो, अगर तो आप एकदम नए स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, आपने पहले इस पेज में कभी विजिट नहीं किया, तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सिंपल एक चीज़ करनी पड़ेगी, that would be sign up. समझो इस चीज़ को, बहुत बेसिक चीज़ें, आपको करना पड़ेगा साइन अप।
साइन अप के टाइम पे आपको अपना रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन मतलब आपका नंबर, आपका ईमेल आईडी और जो आपका मोबाइल नंबर है, ऑप्शनल आप करना चाहते हैं करें। और जैसे ही आपने वो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी से अपना साइन अप कर दिया, उसके बाद क्या होगा, आपका एक यूजर नेम और एक आपका पासवर्ड वो बन जाएगा और आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी में आपके पास आ जाएगा। उसी लॉगिन आईडी से और पासवर्ड से आप क्या कर सकते हो, इस पर्टिकुलर पेज के अंदर जाओगे और वहां पे आपने सिंपल लॉगिन करना है। क्या करना है, लॉगिन। और जैसे ही आपने लॉगिन किया, आपको क्या करना है, यहाँ पे सेवन डेज का फ्री ट्रायल, जैसे मैंने आपको दिखाया था ना, यहाँ से पॉप आउट होके निकला था, अभी इसीलिए नहीं दिख रहा है because I have already taken the seven days free trial, right. तो वो सात दिन का आपको फ्री ट्रायल दिख जाएगा इस, इस तरीके के इंटरफेस में। और जब आप उसको क्लिक करेंगे तो आपको सिंपल सा आपका सात दिन का ट्रायल जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा। अब इस सात दिन के ट्रायल का मतलब क्या है, ध्यान से समझिए, because ये चीज़ जो है बहुत स्टूडेंट्स को you know समझ नहीं आ रही है। अब देखिए, सात दिन का ट्रायल मतलब ये है कि आने वाली अपकमिंग वीडियोस जो सात होंगी, मतलब लाइव अपकमिंग वीडियोस, वो आप एक्सेस कर सकते हो without paying a single penny. Simple सी चीज़ है। अगर मैंने अभी सेवन डेज का फ्री ट्रायल लिया, जो कि मैंने ले लिया, सेवन डेज का ट्रायल एक्टिवेट हो चुका है। अब स्टार्ट होता है 31 मार्च 2022 से और अभी मेरे पास सात दिन बचे हुए हैं। आपका बहुत सिंपल तरीके से हमारा इस तरीके से इंटरफेस आपको दिख जाएगा, बहुत सिंपल तरीके से। अब बहुत ध्यान से सुन समझिए कि 31 मार्च से ये शुरू है, मतलब 31 मार्च की जो अपकमिंग वीडियो है 5:45 में I can easily watch that video. एक अप्रैल की, दो अप्रैल, तीन, चार, पाँच, छः, मैं पाँच अप्रैल, छः अप्रैल तक अपकमिंग वीडियोस को बहुत अच्छे से देख सकता हूँ। कैसे देख सकता हूँ, देखो। अब देखो ये सारा डिस्क्रिप्शन है कोर्स का, इनको आप देख सकते हैं, राइट। आ, कुछ डेमो वीडियोस भी हैं जो दे रखी हैं। सात अपकमिंग वीडियोस तो आप समझ आ गया कि आपको आगे आने वाली सात वीडियोस देखनी है, आप देख सकते हैं। लेकिन कुछ हमने क्या किया है, डेमो वीडियोस भी दिए हैं। डेमो वीडियोस का मतलब ये है कि आप उनके अलावा इन वीडियोस को भी बहुत अच्छे से एक्सेस कर सकते हो। For example understanding the syllabus, आप उसके बाद हम लोग बात करेंगे understanding the syllabus through previous year questions, strategy की बात कर रहे हैं और कोर्स इंट्रोडक्शन की बात कर रहे हैं। तो आपने क्या करना है, आपको चाहिए कि आप जानना चाहते हैं कि हमारी फैकल्टी कौन-कौन सी है जो इस कोर्स में अपना एफर्ट लगा रही है, कंट्रीब्यूशन कर रही है। तो आपने क्या किया, आपने इसको क्लिक कर दिया। जैसे आपने क्लिक कर दिया, इस तरीके से लोडिंग हो रहा है, राइट, लोडिंग हो रहा है। अब यहाँ पे क्या है, 165 व्यूज आ चुके हैं, है ना। तो कोर्स इंट्रोडक्शन के अंदर हम लोग जो फैकल्टी इंट्रोड्यूस कर रहे हैं अपने कोर्स के अंदर फैकल्टी इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, तो इस तरीके से हमारी मल्टीपल फैकल्टी है जो पढ़ रही है, है ना।
Okay, uh, so Jai Hind to all of you. I welcome you
राइट। सो यहाँ पे मैं इसलिए बोल रहा हूँ because I am handling the entire operation of CAPF course, ठीक है। और ये हमारी फैकल्टी है, अभी इसमें दो तीन फैकल्टीज मिसिंग है तो वो भी इसके अंदर पार्टिसिपेट करेगी। जैसे ही आपने कोर्स इंट्रोडक्शन देखा, इसको कोर्स इंट्रोडक्शन आप समझ गए, राइट। इसको आप पीछे भी आ सकते हो या उसी इंटरफेस से आगे भी देख सकते हो। तो ये चार डेमो वीडियोस भी हैं, ये अपकमिंग वीडियोस हैं, मतलब ध्यान रखो कि आज आपकी वीडियो कौन सी होने वाली है, सब अपकमिंग में पता लग जाएगा। फिर दूसरी कौन सी होगी, ये होगी। फिर तीसरी इंग्लिश लेक्चर प्रपोजिशन पे होगा। चौथा कौन सा होगा, इस तरीके से role of women in Indian politics, चौथा लेक्चर ये होगा। पांचवा, छठा, सारा अपकमिंग वीडियोस के इंटरफेस पे आ जाएगा। अब दूसरा है यहाँ पे सिलेबस एंड स्टडी प्लान, ये इस तरीके से आपका इंटरफेस होगा जहाँ पे कोर्स इंट्रोडक्शन किया, मेंटोरशिप लेक्चर्स हैं, जनरल स्टडीज हैं और इंग्लिश पेपर टू है, right. So general studies and English paper two. अब मान लीजिए आपको इश्यूज एंड एनालिसिस के क्वेश्चंस देखने हैं, राइट। तो आपने क्या किया, जनरल स्टडीज के ऊपर क्लिक किया, राइट। वैसे तो आप खुद समझेंगे, खुद बहुत इजी है, बहुत स्मूथ प्रोसेस है, यूजर इंटरफेस है। अब देखिए जैसे हमारे क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स है, है ना, स्टेट ऑफ इंडियन डेमोक्रेसी है, इस लेक्चर को आप देखना चाहते हैं या यूनिफॉर्म सिविल कोड देखना चाहते हैं या role of opposition in Indian parliamentary process देखना चाहते हैं या role of women in Indian political system देखना चाहते हैं, तो क्या करेंगे, ये देखिए ये पॉलिटी, इंडियन पॉलिटी से रिलेटेड इश्यूज है, ठीक है। उसके आगे, उसके आगे क्या है, सिक्योरिटी इश्यूज है। सिक्योरिटी इश्यूज में पाँच लेक्चर्स अवेलेबल हैं, बाकी लेक्चर शेड्यूल्ड हैं जो आगे आने वाले हैं। Defence sector of India, Naxalism एक डेवलपमेंटल प्रॉब्लम है, पुलिसिंग पावर टू CAPFs। आप देखना चाहते हैं प्रीवियस ईयर पेपर्स क्वेश्चंस कैसे कैसे हैं, रिपोर्ट के ऊपर, आर्ग्यूमेंट के ऊपर, तो आप इस तरीके से देख सकते हो। ज्योग्राफी के क्वेश्चंस है जिसमें पूछा गया है more than smart city India require smart villages. दूसरा है changing face of agriculture, right, तो ये आपका सामने दिख रहा है। उसके बाद हमारा आ जाता है Indian India and world. India and world के ऊपर India and Central Asian politics, importance of trade in Indo China relation, right. तो इस तरीके से सारे के सारे इश्यूज जो हैं, इकोनॉमी के issue, governance, science, technology, environment, ecology, social issues, सब इस जीएस के अंदर कवर होंगे, right, according to your paper two context, जो पेपर टू में जैसे सवाल आते हैं वो। अब देखो एक चीज ध्यान से रखो, एक ये ध्यान से देखो कि हम लोग ने क्या किया कि यहाँ पे आप आके अब आपने क्या किया, अब आपने इन वीडियोस को देखना है। मैंने आपको सारा दिखा दिया कि इस तरीके से इंटरफेस है, हमारे सारे इश्यूज जो हैं वो आपको इस तरीके से जितने जितने इश्यूज हैं वो कवर किए हैं, बाकी अपकमिंग आने वाले हैं, राइट। अब देखिए आपने ये वीडियो जो है वो देखनी है, राइट, आपने देखनी है।
Role criminalisation of politics, state of Indian democracy. आप प्रीतम सर, शर्मा सर हैं जो इस क्लास को ले रहे हैं। अब देखिए, अब इसमें क्या है, इसमें kindly go back to the course and subscribe to proceed further. अब इस वीडियो के अंदर आप देखोगे कि ये क्लास मेरे लिए नहीं है। क्यों? क्योंकि देखो मैं तो ट्रायल वाला स्टूडेंट हूँ, मेरे लिए कौन-कौन सी क्लासेस हैं, मेरे लिए जो अपकमिंग 7 दिन की क्लासेस हैं एक तो वो, और दूसरी क्लासेस हैं जो डेमो क्लासेस हैं, राइट। तो ये चार, ये जो 7 क्लासेस हैं प्लस 4 डेमो क्लासेस हैं, 11 क्लासेस मैं बगैर कुछ पे किए हुए इस प्लेटफॉर्म से देख सकता हूं। तो इससे कमाल की चीज क्या हो सकती है। लेकिन मैं इस वीडियो के अंदर मैं एक चीज आपके लिए और बताना चाहता हूं कि आपके पास जो है, एक तो पहली बात है कि आपके पास ये वीडियो अभी आपको नहीं सब्सक्राइब हो रही है, लेकिन जो ट्रायल वाला स्टूडेंट है उसके लिए रिसोर्सेज बहुत अच्छे-अच्छे बने हुए हैं। जैसे आपको इस लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी, ये तो चलो ठीक है, अच्छी चीज़ है, बहुत बढ़िया चीज़ है। लेकिन इसके साथ साथ आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे। मतलब जो पॉलिटी गवर्नेंस के पीवाईक्यूज आए हैं CAPF के लास्ट 8 साल के, वो सारे पीवाईक्यूज आपको मिल जाएंगे इधर, ताकि आप देखो कि हाँ ये पहले भी आ चुका है, इस बार भी पॉसिबिलिटी है, या ऐसा ऐसा पैटर्न का ही यूपीएससी ने सवाल आगे भी पूछ सकती है, राइट। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है समझना। इसके अलावा इस कोर्स में सबसे बेस्ट चीज जो है, जो हमने इतनी ज्यादा मेहनत करके बनाई है, क्योंकि और, you know और जगह बहुत ही मुश्किल है ऐसी चीज मिलना, that is issues and analysis. Issues and analysis की बात करें, इश्यूज एंड एनालिसिस में आपको तो टॉपिक यहाँ पे टीचर 1 2 3 करा रहा है, मतलब एक टॉपिक है जो ब्रॉड एस्पेक्ट है, उसके नीचे मल्टीपल छोटे-छोटे टॉपिक्स होंगे जो आपको कराए जा रहे हैं, राइट। पहला तो कंटेंट आपको यहीं से मिल रहा है मल्टीपल, अ, एंगल का, बट सबसे ज्यादा, उससे भी ज्यादा कंटेंट जो है इशू एंड एनालिसिस में मिल रहा है। 60 इश्यूज एंड एनालिसिस है जो आपको मिल रहे हैं, जो आप ले सकते हैं। इन इश्यूज एंड एनालिसिस के अलावा जो है सब्जेक्टिव क्वेश्चंस है जो आप देख सकते हैं, आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, राइट, प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि इस पे, अ, टॉपिक पे मैं लिख सकता हूँ, फिर हमसे, अ, आप बोल सकते हैं कि सर मैंने इन इन टॉपिक्स पे लिखा है। ये तो बहुत कमाल की चीज़ है ना। अब देखो इशू एंड एनालिसिस को जब क्लिक करेंगे तो पॉसिबली, अ, इस तरीके से आपके पास खुल जाएगा। देखो इशू एंड एनालिसिस जो है आपके पास 7 अप्रैल तक, अ, अ, है कि मैं इशू एंड एनालिसिस देख सकता हूं। जैसे फॉर एग्जांपल कमाल कमाल के इश्यूज एंड एनालिसिस हमने छांट छांट के आपके लिए रखे हैं। जैसे देखिए एनवायरनमेंट एज राइट, ऐसे ऐसे सवाल ही आते हैं।
ऐसे ऐसे सवाल ही आते हैं। Environment as right, democracy and dissent, Indian case, है ना, कमाल की चीज है। Environment and right to life, मतलब आपने यूपीएससी का पैटर्न को भी देखा होगा ना पेपर टू का, तो वहाँ पर भी बहुत इलेबोरेट तरीके, तरीके से नहीं बताया होता, वहाँ पे एक सिंपल सेंटेंसेस में बता दिया होता है कि हाँ इस तरीके से है, सवाल पूछा है, उसमें आपकी सोच है कि आपने क्या लिखना है, है ना। वैसे यहाँ पर भी है। अब देखो role of media in democracy, कमाल की चीज है। Dual citizenship, animal rights and human rights, ये सब सब इश्यूज जो है लास्ट दो साल के most relevant and most appropriate issues हैं जो आपको फ्री में मिल रहे हैं। अभी तो ट्रायल ही ले रहे हैं तो फ्री सब मान के चलिए, है ना। इससे बेटर चीज क्या हो सकती है। देखो, और बच्चों ने बहुत पसंद भी किया है। यहाँ पे आप देखेंगे जुडिशियल एक्टिविज्म एंड ओवररीच एक एनालिसिस है। इस, इस टॉपिक को, इस इशू को देखने के लिए बच्चों ने ऑलमोस्ट उन्नीस सौ अस्सी व्यूज आ चुके हैं इस इशू को पढ़ने के लिए, उन्नीस सौ अस्सी व्यूज आ चुके हैं। तो कमाल की चीज़ है, कमाल का ये पॉइंट है, राइट। तो ये देखिए इस तरीके से। अब एक चीज़ और बताता हूँ हिंदी मीडियम वालों के लिए, हिंदी मीडियम वालों के लिए एक और चीज़ बताता हूँ कि ये तो अंग्रेजी में आपको दिख गया है ना, ये तो इंग्लिश में आपको मिल गया, लेकिन इफ यू वांट कि मैं इसको हिंदी में देखूँ, इफ यू वांट हिंदी में देखना चाहता हूँ, यहाँ पे सिलेक्ट लैंग्वेज किया, सिलेक्ट लैंग्वेज में आपने हिंदी कर दिया और जैसे ही आपने हिंदी किया वैसे ही वैसे आपका पूरा का पूरा ये जो कंटेंट है वो हिंदी में हो गया, पूरा का पूरा कंटेंट हिंदी में हो गया। इससे बढ़िया चीज़ क्या हो सकती है हिंदी वाले स्टूडेंट्स के लिए। इसीलिए हम लोग ने ये डिसाइड किया कि नहीं, केटर करना है, हेल्प करनी है, असिस्ट करना है, बच्चों की मदद करनी है, तो दोनों बच्चों की मदद करेंगे, चाहे हिंदी वाले कम हैं, इंग्लिश वाले ज़्यादा है, क्या हुआ, हम हिंदी वालों को भी स्टूडेंट को हेल्प करेंगे। तो देखिए ये सारा जो चीज़ है वो आपको इशू एनालिसिस में मिल गया, हिंदी में मिल गया, प्रॉपरली आपको हिंदी में मिल रहा है। ये सारा निष्कर्ष एंड ये सारी चीज़ें सब हिंदी में आपके पास है। अब पीछे आ जाते हैं, आपके पास इशू एनालिसिस आगे साठ इशू एनालिसिस और सब्जेक्टिव क्वेश्चंस एक सौ ग्यारह है। अब इसमें कोई भी प्रैक्टिस करो, बढ़िया है, अच्छे से अच्छे प्रैक्टिस करते रहो। और आपका जो इंटरफेस है वो ये सारी वीडियोस हैं, ये सारी वीडियोस। अब ये वीडियोस आप एक्सपेक्ट करेंगे कि ये सारी ओपन हो जाए, नहीं, ये सारी वीडियोस ओपन नहीं होंगी। रीज़न भी बहुत सिंपल सी चीज़ है कि अभी आपका ट्रायल चल रहा है। सो आपको मैं एक्सप्लेन कर चुका हूं कि ट्रायल वाले स्टूडेंट सात दिन अपकमिंग वीडियोस और चार demo videos, they can watch these videos and get the best out of it, including that you will be getting issue and analysis in any language, subjective questions, PDF files and your uh, previous year questions. तो ये सारा एक गाइडलाइन थी आप सभी ट्रायल uh, वाले स्टूडेंट्स के लिए कि आप वो इस तरीके से एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। So I hope you like this video and make sure कि कोई भी डाउट दिक्कत आती है directly call to us, I will be taking your calls and helping you directly, right. Thank you, जय हिंद।